पत्नी के अलावा इस एक स्त्री से प्रेम करना गलत नहीं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि शुक्राचार्य ने पुरुषों को पत्नी के अलावा अन्य ऐसी कौन सी स्त्रियों के बारे में बताया है जिनसे वे प्रेम कर सकते हैं अथवा उन्हें अपने जीवन में स्थान दे सकते हैं, और साथ ही ऐसी कौन सी स्त्रियां हैं जिनसे उन्हें सावधान रहना चाहिए। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ध्यान से अवश्य देखें। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, महान आचार्य शुक्राचार्य ने अपनी नीतियों में मनुष्य जीवन को सुगम बनाने के उद्देश्य से बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान दिया है। शुक्राचार्य ने स्त्री एवं पुरुष के कई लक्षणों का वर्णन अपनी नीतियों में किया है। शुक्राचार्य भले ही दैत्यों के गुरु थे, किंतु उनकी नीतियां संसार की सर्वश्रेष्ठ नीतियों में से एक मानी जाती है। इसी कारण देवता भी शुक्राचार्य की नीतियों का सम्मान करते थे। शुक्राचार्य ने अपनी नीतियों में स्त्री एवं पुरुषों के कई दुर्गुणों का वर्णन किया है, जिनका त्याग उन्हें अवश्य ही कर देना चाहिए, तभी वे अपना जीवन सुख शांति से व्यतीत कर सकते हैं, अन्यथा उन्हें दरिद्रता और कष्टों का सामना ही करना पड़ता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि शुक्राचार्य ने पुरुषों को पत्नी के अलावा अन्य ऐसी कौन सी स्त्रियों के बारे में बताया है जिनसे वे प्रेम कर सकते हैं अथवा उसे अपने जीवन में स्थान दे सकते हैं, और ऐसी कौन सी स्त्रियां हैं जिनसे उन्हें सावधान रहना चाहिए, क्योंकि एक स्त्री पुरुष के जीवन को स्वर्ग बना सकती है तो वही वह स्त्री पुरुष के जीवन को नर्क भी बना सकती है। स्त्रियों के मोह में फंस कर ही बड़े बड़े विद्वान ऋषियों ने अपना तपोबल खो दिया था। बड़े बड़े राजा महाराजाओं ने अपने राज्य खो दिए थे। यहाँ तक कि देवताओं को भी स्त्रियों ने मोहित करके पृथ्वी पर पशुओं की भांति जीवन जीने के लिए विवश कर दिया था। अतः इन स्त्रियों की मोह माया अपरंपार है। स्त्रियों की माया बड़े बड़े तपस्वी ना समझ सके तो साधारण मनुष्य की तो बात ही क्या है। अतः मनुष्य को सावधान होकर अपने मन को स्त्रीय आसक्ति से दूर रखकर सदा ही कल्याणकारी कार्य करने चाहिए, अन्यथा उनका विनाश तय है। तो आइए अब जान लेते हैं शुक्राचार्य के महत्वपूर्ण उपदेश। शुक्राचार्य कहते हैं,
स्त्रीणां नामापि संलादि विकरोत्येव मानसं किं पुनर्दर्शनं तासां विलासोल्लासित भ्रुवाम।
अर्थात एक नीच पुरुष का मन केवल स्त्री के नाम लेने मात्र से ही हर्ष उल्लास से भर जाता है। वह आनंदित होकर झूमने लगता है। वह केवल स्त्री का नाम सुनते ही उसके रूप की कल्पना करने लगता है। उसका मन काम भाव से भर जाता है, उसके साथ घोर विलास करने की कामना करने लगता है। और फिर ऐसे नीच के सामने वह स्त्री साक्षात प्रकट हो जाए तो उसकी रक्षा ईश्वर भी नहीं कर सकते। जिसके चित्त में केवल स्त्री ही बसी होती है, ऐसे नीच का भला कोई भी नहीं कर सकता। मन को ऐसा होना चाहिए कि स्त्री के रूप को देखकर भी मन में कोई विकार उत्पन्न ना हो, तभी उस पुरुष का भला हो सकता है।
रहः प्रचार कुशला मृदुगद भाषिनी कम नारी वशीकुर्यान्नरम रक्तांत लोचना।
अर्थात नीच पुरुष जब एकांत में हो तो वह यह कामना करता है कि कोई सुंदर स्त्री उस एकांत स्थान पर आ जाए और उसकी काम इच्छा को संतुष्ट करे। एकांत में बैठे नीच के मन में सुंदर यौवन से परिपूर्ण आकृति दिखाई देने लगती है। वह उस स्त्री के मधुर वचन सुनने के लिए आतुर बैठा रहता है, उस स्त्री के कोमल स्पर्श की कामना करता है। ऐसे व्यक्ति की जीवन में कभी भी उन्नति नहीं हो सकती।
मुनिरपि मनोवश्यम सरागम कुरुतेम गना जितेन्द्रियस्य का वार्ता किं पुनश्च जितात्मनाम।
अर्थात इंद्रियों को सदा ही अपने अधीन रखने वाले ऋषि मुनियों के मन को स्त्रियां काम वासना से भर देती हैं। जब मुनियों की यह दशा है तो अपने इंद्रियों को वश में न रखने वाले साधारण मनुष्य के विषय में क्या बात की जाए। उन्हें एकांत में कोई स्त्री दिख जाए तो वह स्वयं का नाश अवश्य ही कर लेंगे। इसलिए एक बुद्धिमान मनुष्य को उचित समय आने पर विवाह अवश्य कर लेना चाहिए और अपनी पत्नी के प्रति वफादार रहना चाहिए।
अतत्पर नरस्यैव स्त्री सुखाय भवेत् सदा सहायिनी गृहकृत्ये तां विनान्या न विद्यते।
इस श्लोक में शुक्राचार्य कहते हैं कि स्त्रियों में रुचि न रखने वालों के लिए स्त्री सदा ही सुख देने वाली होती है। अर्थात जो स्त्रियों में आसक्त ना रहकर अपने जीवन में उन्नति प्राप्त कर लेता है, स्त्रियां उसे ही अपना प्राणनाथ स्वीकार करती हैं। ऐसे पुरुषों के लिए स्त्री अपना सब कुछ त्यागने के लिए तत्पर हो जाती हैं। शुक्राचार्य कहते हैं कि किसी युवती से प्रेम करना अनैतिक नहीं है। जिस स्त्री से समाज तथा धर्म की नैतिक सीमाओं का उल्लंघन ना होता हो, ऐसे प्रेम को किसी तरह का दोष नहीं होता। अर्थात समाज की मान मर्यादाओं को ध्यान में रखकर किसी स्त्री से प्रेम करना कतई अनुचित नहीं होता है। यदि पत्नी को दुख ना हो तो वह पति को दूसरी स्त्री से प्रेम करने की आज्ञा दे और वह पुरुष दोनों स्त्रियों को बराबर का हक दे और सुख देने में समर्थ हो तो वह अन्य स्त्री से प्रेम कर सकता है। लेकिन वह पत्नी जो गृह लक्ष्मी है उसे असंतुष्ट एवं दुखी करके पुरुष दूसरी स्त्री के पास जाता है तो ऐसा पुरुष मूर्ख ही कहलाएगा। यह बात प्राचीन काल के समय में राजा महाराजाओं पर लागू होती थी, किंतु आज के समय में ऐसा होना असंभव है, क्योंकि कोई भी स्त्री अपने पति को किसी अन्य स्त्री के साथ देखना पसंद नहीं करेगी। इसलिए कोई भी पुरुष अपनी पति को दुखी करके अन्य स्त्री में आसक्ति ना दिखावे, यही बुद्धिमानी है, नहीं तो उसका विनाश होना तय है। तो दोस्तों, इस प्रकार से महान आचार्य शुक्राचार्य ने पुरुषों को महत्वपूर्ण उपदेश दिए हैं। शुक्राचार्य की नीतियों के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट में अवश्य बताएं। धन्यवाद।